Good evening friends, welcome to E education channel. दोस्तों, आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं ये है रेलवे से। South East Central Railway में वैकेंसी निकली हुई है, 26 वैकेंसी है, ग्रुप सी के लिए है। डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल होगी दोस्तों, कोई भी रिटन एग्जामिनेशन नहीं है, आपका मेरिट बेसिस पे और आपका एक काइंड ऑफ डॉक्यूमेंटेशन होगा, राइट। और ये Sports Quota के लिए है, टोटली जो है 26 के 26 सीट जो है स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है। तो चलिए इसमें देखेंगे कि क्या-क्या Sports Quota इसमें है, किस तरह के, अ, स्पोर्ट्स के इसमें दिए गए हैं डिपार्टमेंट, जिसके हिसाब से आपका, अ, ट्रायल होगा एंड then फिर ट्रायल के बेसिस पे आपका जो है सिलेक्शन होगा, राइट दोस्तों। तो डिस्कस करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ई education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, राइट। और वीडियो के लास्ट में तीन और नोटिफिकेशन होगा जो कि आपका ग्रेजुएशन के लिए और प्लस टू होल्डर के लिए होगा, तो आप ज़रूर उसको भी देखिएगा और ताकि आप उसमें भी अप्लाई कर सकें। तो चलिए देखते हैं दोस्तों इस नोटिफिकेशन में। यहाँ पे देखिए, मैं जूम कर देता हूँ, South East Central Railway, right, ये वैकेंसी निकली हुई है, राइट। आपको 23 फरवरी तक अप्लाई कर देना है इसको, राइट। अब जो यहाँ पे देख सकते हैं आप, नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे दिया गया है 111 इस तरह से। आर्चरी मेल के लिए, मेल फीमेल दोनों के लिए archery, female athlete male female दोनों के लिए, बास्केटबॉल फीम-, मेल वीमेन के लिए है, बॉक्सिंग के लिए फीमेल के लिए, सब में वन वन वैकेंसी है। क्रॉस कंट्री में, अ, आपका वन वैकेंसी है, क्रॉस कंट्री टेन किलोमीटर का वन, अ, जो है आपकी है इसमें वैकेंसी। फुटबॉल में आपका goalkeeper one, stopper one, midfielder one, striker one ये है। एंड, uh, आपका यहाँ पे देखिए गोल्फ में आपका टू वैकेंसी है, और हैंडबॉल में goalkeeper one, allrounder one, left wing में वन, उसके बाद डिफेंडर में वन, चेसर में टू वैकेंसीज हैं, पावर लिफ्टिंग में वन वैकेंसीज हैं और वेट लिफ्टिंग में वन वैकेंसी है। टोटल सेवन ट्वेंटी सिक्स वैकेंसीज हैं दोस्तों, राइट। और इसमें जो सैलरी स्ट्रक्चर जो है वो around twenty thousand two hundred rupees starting में आपको मिलेगा ग्रुप सी के लिए। education क्वालिफिकेशन जो लेवल टू और थ्री के लिए है वो ट्वेल्थ और आईटीआई है के एनी ट्रेड में, राइट। और इसमें दिया है there will be consider technical and trainee will be three year unless the IT, मतलब यहाँ पे आप मेंशन है देखिए, candidate having the tenth qualification may also apply, they may have consider the technician categories, technician category में रखा जाएगा थ्री ईयर के लिए। उसके बाद ग्रेजुएशन कैंडिडेट लेवल फोर के लिए आते हैं, फर्स्ट ईयर बीएससी फिजिक्स से होना चाहिए, ट्वेल्थ में plus two in science physics और मैथ होना चाहिए, प्लस टू स्टेनोग्राफी हिंदी और इंग्लिश का आना चाहिए। स्टेनोग्राफी में जो है आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्टेनोग्राफी का रहेगा आपका यहाँ पे प्रोफाइल। तो ग्रेजुएशन के लिए इंग्लिश जो है टाइपिंग जो है स्पीड जो है आपका अस्सी होगा और ड्यूरेशन टेन मिनट में, और फिफ्ट ट्रांसक्रिप्शन टाइम फिफ्टी मिनट का होगा, हिंदी अस्सी word per minute, sixty five minute transcription time होगा। तो ये हो गया। उसके बाद लेवल फाइव में ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, तो अब यहाँ पे लेवल जो है डिसाइड होगा एक कैटेगरी में आपका, जैसे कि ओलंपिक आपने खेल के आया, वर्ल्ड कप खेल के खेल के आया, world cup championship, Asian game, Commonwealth games और यूथ, इस सब के हिसाब पे आपको जो है मार्क्स मिलेंगे, राइट। जो जो ये आपका अचीवमेंट है फाइव फोर फाइव में ये टू थ्री का था, और लेवल फोर फाइव में आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया ओलंपिक गेम में आता है, राइट, कॉमनवेल्थ गेम हो गया, चैम्पियंस ट्रॉफी हो गया। उसके बाद टू थ्री में जो है आपका यूथ हो गया, नेशनल, उसके बाद चैम्पियंस एट नेशनल लेवल, ये सब जो है टू थ्री लेवल पे हो गया, राइट। तो ये उसके बाद देखिए इसमें जो है आपका जो आपने आपका जो ट्रायल होगा, ये जैसे बास्केटबॉल का हो गया, फुटबॉल का हो गया, आपका ट्रायल होगा, तो ट्रायल के बेसिस पे आपका फोर्टी परसेंट लिया जाएगा। आपका जो अचीवमेंट है, जैसे आपने कॉमनवेल्थ गेम खेला है या चैंपियंस ट्रॉफी के लिए, उसका फिफ्टी परसेंट और दस परसेंट जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का आपका होगा, राइट। जैसे आपका ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी का फिर टेन परसेंट लिया जाएगा, फाइव मार्क्स, उसके हिसाब से जो है आपका सिलेक्शन होगा, राइट। और उसके बाद आप ये परमानेंट जॉब है, ऐसा नहीं है कोई ट्रायल कोई भी टेम्प्रेरी जॉब है, ये पूरा फिक्स जॉब है दोस्तों, राइट। और इसमें जो है आपको अप्लाई करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जाइएगा W W dot S E C R dot Indian railway railways dot gov dot in, यहाँ पे जाकर आप रिक्रूटमेंट पे जाइएगा, फिर आर आर सी पे जाइएगा, फिर बिलासपुर पे जाइएगा, फिर Sports Quota 2021 पे जाइएगा, वहाँ आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर कोई डाउट होगा तो आप डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा मुझे, मैं आपको रिस्पॉन्स करूँगा दोस्तों, राइट। एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करना है दोस्तों, इसमें एप्लीकेशन फ़ी जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको भरने पड़ेंगे, जो कि बाद में चार सौ रुपया रिटर्न हो जाएगा, और टू फिफ्टी रुपीज़ जो है एस सी एस टी को भरना पड़ेगा, right. So all the best for your selection process. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ई education चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। स्क्रीन पे ये तीन नोटिफिकेशन दिख रहा है, इसको भी देखें और इसमें भी अप्लाई करें। So all the best and don't forget to subscribe this channel. Thank you दोस्तों।